मुझदफरबुर के साहब गंच से विधायक राजू कुमार सिंग विवादों में घिर गए हैं नेता जी पर जाती सूचक शब्द इस्तमाल करने मारपेट और धमकी देने का आरोप लगा है ये आरोप किसी और नहीं बलकि पारू के सीओ अनिल भूशन ने लगा है मामले में अधिकारी की ओर से FIR भी दर्ज करवाई गई है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार शिकायत में अधिकारी ने आरोप लगाया है कि 11 अप्रैल को मुबाइल पर कॉल कर विधायक ने उन्हें आवाज पर आने को गहा वो राजस्व करमचारी, सहप्रभारी, अंचल निरिक्षक, चंद्रदीब कुमार के साथ विधायक के घर पहुँचे वहाँ पर पहले से सहब गंज विधायक के साथ करीब 75 लोग मौजूद थे लोगों की भीड देखकर उन्हें अप्रिय घटना की आशंका हुई विधायक के घर पहुँचते ही उनके साथ अभधर वेभार किया गया विधायक ने जाती सूचक शब्दों का इस्तमाल करते हुए जूता मारने की धमकी दी आरूप के अनुसार विधायक ने कहा कि डीटा ओपरेटर सोनू को हटाने के लिए बिना उनसे अनुमती लिए कलेक्टर को क्यों लिखा इस पर सीओ ने जवाब दिया कि उस पर आम लोगों की शिकायत थी वो कारयाले की गोपनियता भंग करता है साथी आम लोगों से उसका व्यवार अच्छा नहीं है इतना सुनते ही विधायक उन्हें अपमानित करने लगे विधायक ने कॉलर पगड़ कर कुर्सी से उठा दिया और तमाचा जड़ दिया उनके साथ हाए रजस्व करमचारी को भी थपड मारा उन्होंने धमकी देते हुए कहा कि तुम दोनों को किसी दुषकरम के केस में फसा देंगे राचलते हत्या करवा देंगे पूरे परिवार को भरिबात कर देंगे विधायक द्वारा उन्हें गोली मारने तक की भी धमकी दी गई वहीं साहब गंज के विधायक ने इन आरोपों को बेबुन्यात बताया है उन्होंने दाखिल खारेज में गरबडी करने का आरोप लगाते हुए पारू CEO अनिल भूशन वे प्रभारी राजस्वा धिकारी चंदर दीप कुमार के खिलाफ डीम से शिकायत की है विधायक ना आरोप लगाया है कि विभाग की ओर से कर्मी द्वारा दाखिल खारेज पर रोक लगा दी गई है CEO ने पत्र जारी करते हुए कर्मी को हलका अवंडित कर दिया इसमें आवायत उगाही की गई विधायक राजुकुमार सिंग का कहना है कि साहब गंज में सहनी समाज के लोगों के मकान आग लगने की वज़ह से जल गए अनुदान नहीं मिलने पर समाज के लोग उनके पास आ गए थे इसको लेकर CEO को बलाया था CEO ने शौट सदकित से हुई इस घटा में अनुदान नहीं मिलने की गलत जानकारी दी इसी बात को लेकर उन्हें डाटा था, लात मार कर गिराने या फिर गाली गलोज करने के आधी का आरोप बेबुनियाद है साहिब गंज के विधाय का आरोप है कि राजनेती वे बहकावे के चक्कर में CEO ने गलत तरीके से FIR दर्ज करवाई है